Welcome to Pywix classes. आज की क्लास में हम c language के ये चार फंक्शन के बीच में डिफ्रेंशिएट करेंगे कि इन चारों में क्या डिफरेंस होता है। Get char function, get c function, get ch function and get che function. बच्चे हमेशा ही इन चारों फंक्शंस के अंदर कंफ्यूज रहते हैं और इनका एक्चुअल मीनिंग नहीं जान पाते हैं। तो आज हम इन चारों का पहले थ्योरेटिकली समझेंगे, देन इसके बाद में प्रैक्टिकली इनको इंप्लीमेंट करके देखेंगे कि इन फंक्शन का एक्चुअल में काम क्या होता है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। इनके बीच में डिफरेंस समझने से पहले हमें जानना पड़ेगा इनके बीच की सिमिलैरिटीज को कि इनमें सिमिलैरिटी क्या है। अगर सिमिलैरिटी पता लग जाएगी तो हम इन्हें डिफ्रेंशिएट करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो देखिए चारों के चारों क्या है, चारों के चारों ही unformatted char based user input function है। सबसे पहले बात करते हैं Unformatted. Unformatted का मतलब क्या है, आपने c language के अंदर प्रिंटफ पढ़ा होगा, scanf पढ़ा होगा। उन functions के अंदर हम percent D, percent C, percent F use में लेकर आते हैं। डी फॉर इंटीजर के लिए, सी फॉर कैरेक्टर के लिए। मतलब पहले से डिफाइंड होता है कि हम क्या यूजर से इनपुट लेने वाले हैं। जब हमें ना पता हो कि यूजर क्या वैल्यू इनपुट करने वाला है, कैरेक्टर वैल्यू करने वाला है, स्ट्रिंग करने वाला है, इंटीजर करने वाला है, उस केस के अंदर हम इन चारों फंक्शन का यूज कर सकते हैं एज ए इनपुट वैल्यू। मतलब यूजर से इनपुट लेना हो तो ये फंक्शन यूज में आएंगे। चारों के चारों फंक्शन का काम क्या है, यूजर से इनपुट लेना। जैसे scanf यूजर से इनपुट लेने के काम में आता है, वैसे ही ये चारों फंक्शन भी यूजर से इनपुट लेते हैं। पहली बात तो ये। फिर दूसरी बात ये आती है कि all returns the ASCII value. मतलब क्या होगा, यूजर जो भी वैल्यू एंटर करेगा उस वैल्यू का, यूजर ने मान लो ए एंटर किया, ए फॉर एप्पल एंटर किया, तो ए का जो भी अस्काई कोड होगा, अस्काई कोड जैसे कि ए कैपिटल ए का क्या होता है, 65 होता है, तो वो 65 वैल्यू क्या करेगा, रिटर्न करेगा। चारों के चारों फंक्शन का यही काम है। और चारों के चारों प्री डिफाइंड या इनबिल्ट फंक्शन है, पहले से बने बनाए फंक्शन है, हमने नहीं बनाए हैं। ये तो हो गई इनके बीच की सिमिलैरिटी की। अब वन बाय वन इन सभी functions को समझेंगे, इनका वर्किंग देखेंगे और फिर इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे टर्बो c के ऊपर। तो वीडियो के साथ में लास्ट तक बने रहें, आपको ये पूरे वीडियो में क्लियर हो जाएगा इन चारों के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें नेक्स्ट फंक्शन की, गेट कैर की। गेट कैर का देखिए सिंटेक्स क्या है। सबसे पहले तो आपने गेट कैर फंक्शन लिखा है और यहाँ पर जो भी गेट कैर वैल्यू लेकर आएगा स्क्रीन से आपके, वो वैल्यू किस में चली जाएगी, एक्स के अंदर चली जाएगी। इतनी बात समझ में आती है। इसमें समझने वाली बात यह है, आपके पहले दो फंक्शन गेट कैर और गेट सी, दो की बात कर रहा हूं मैं, गेट कैर फंक्शन की और गेट सी फंक्शन की, दोनों के दोनों के अंदर अगर यूजर ने कुछ भी वैल्यू एंटर की है, जो भी इनपुट के लिए एंटर किया है, जब तक यूजर एंटर की नहीं प्रेस करता, जब तक यूजर एंटर की को प्रेस नहीं करेगा तब तक वो वैल्यू को अक्वायर नहीं करेगा। कौन, गेट कैर भी नहीं करेगा, गेट सी भी नहीं करेगा।
दूसरी बात ये, यूजर जो भी वैल्यू दे रहा है वो वैल्यू स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगी। मान लेते हैं कि आपने ये फंक्शन लगाया और यूजर कंसोल स्क्रीन पर जाकर पाइविक्स लिखता है, तो आपको पाइविक्स जो यूजर टाइप कर रहा होगा वो टाइप वाला वर्ड आपको नजर आएगा, पी नजर आएगा, वाई नजर आएगा, सब कुछ स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा। और जब तक यूजर चाहे तब तक लिख सकते हैं। लिखने के बाद जैसे ही यूजर एंटर की को प्रेस करेगा, एंटर की को प्रेस करने के बाद में जो फर्स्ट कैरेक्टर होगा, सिर्फ फर्स्ट कैरेक्टर, उस फर्स्ट कैरेक्टर को क्या करेगा, वो आपके इस एक्स के अंदर डाल देगा। मतलब ये सिंगल कैरेक्टर वैल्यू को ही लेता है। चारों के चारों ही आपके सिंगल कैरेक्टर वैल्यू को एक्वायर करने के लिए एज ए इनपुट लेने के लिए यूज में आते हैं। तभी हमने इसकी जो डेफिनेशन की बात की थी, डेफिनेशन में हमने लिखा था char based unformatted user defined function, user input function, sorry user input function. मतलब क्या था, कैर बेस्ड मतलब कैरेक्टर वैल्यू को लेंगे, मतलब पूरी की पूरी स्ट्रिंग नहीं लेगा। मैंने एंटर कितने किए थे, फाइव कैरेक्टर्स किए थे, एक पूरी स्ट्रिंग एंटर की थी, लेकिन जाएगा क्या, ओनली पी जाएगा, किसके अंदर, एक्स के अंदर। कब जाएगा, आफ्टर प्रेसिंग द एंटर. जब हम यहाँ पर जाकर एंटर की को प्रेस करेंगे उसके बाद में ही वो वैल्यू को लेगा गेट कैर। अभी मैं इसका प्रैक्टिकल भी आपको दिखाने वाला हूँ, एक बार हम चारों को समझ लेते हैं। नेक्स्ट देखते हैं get C. Get C function की एक खासियत क्या है, बाकी तीनों से अलग कैसे है। गेट सी एक अकलौता ऐसा फंक्शन है जो कि किसी फाइल से या किसी अदर इनपुट स्ट्रीम से भी क्या कर सकता है, डाटा को ले सकता है। बाकी सब के अंदर सिर्फ कीबोर्ड से अगर आपको यूजर इनपुट लेना है, कीबोर्ड से यूजर इनपुट लेना है तो गेट कैर का यूज कर लो, गेट सी एच का इस्तेमाल कर लो, गेट सी एच ई का इस्तेमाल कर लो, गेट सी का भी कर सकते हो। लेकिन अगर कीबोर्ड के अलावा किसी और तरीके से आप यूजर इनपुट लेना चाहते हो तो सिर्फ गेट सी फंक्शन ही काम में आएगा। मतलब गेट सी फंक्शन का यूज करके आप कीबोर्ड से भी इनपुट ले सकते हो, फाइल से भी इनपुट ले सकते हो। इतनी बात ध्यान में रखनी है। अगेन गेट कैर की तरह ही यहाँ पर भी जब तक यूजर एंटर की को प्रेस नहीं करेगा तब तक ये यूजर इनपुट को अक्वायर नहीं करेगा। मतलब क्या है, कीबोर्ड से लेना है तो, तो आप यहाँ पर एस टी डी इन लिख दो। अगर आप किसी फाइल से इनपुट लेना चाहते हो तो उस फाइल का जो पॉइंटर होगा वो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा, फाइल पॉइंटर को यहाँ पर मेंशन करना होगा। और एंटर की प्रेस करने के बाद ये यूजर इनपुट को लेगा। इतनी सी बात को ध्यान रखना है। अभी मैं आपको थ्योरी बता रहा हूँ, प्रैक्टिकल हम देखेंगे अभी टर्बो सी पे। पहले मैं चारों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। थर्ड वन है get C H. Get C H आपने सी प्लस प्लस के हर प्रोग्राम में लास्ट लाइन में लिखा हुआ भी देखा होगा। अभी मैं उसका मीनिंग भी क्लियर करूंगा कि हम लास्ट लाइन में गेट सी एच क्यों लिखते हैं। गेट सी एच का जो एक्चुअल वर्क है वो क्या है, यूजर से इनपुट लेना।
एक्चुअल वर्क तो यूजर से इनपुट लेना है, बट इसकी खासियत क्या है, बिना एंटर की को प्रेस किए, आपको एंटर की को प्रेस करने की जरूरत नहीं है। यूजर ने जैसे ही लिखा, यूजर ने जैसे ही ए प्रेस किया, वो ऑटोमेटिक ए को एक्वायर करेगा और ए वैल्यू किसमें स्टोर करवा देगा, एक्स के अंदर स्टोर करा देगा। मतलब वो क्या मांगेगा, वो एंटर की को प्रेस ही नहीं होने देगा। बिना एंटर की के प्रेस हुए जैसे ही आपने ए प्रेस किया, वो ए वैल्यू किसमें चली जाएगी, एक्स में चली जाएगी। सेकंड इसकी जो खासियत क्या रहेगी, it does not display the character on the screen. मतलब यूजर जो भी इनपुट कर रहा होगा वो स्क्रीन के ऊपर दिखाई भी नहीं देगा। जो यूजर ने एंटर किया वो स्क्रीन पे नहीं दिखाई देगा, वो सीधा के सीधा किसमें चला जाएगा, एक्स में चला जाएगा। गेट सी एच का सबसे बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ गेमिंग में। गेमिंग में जैसे कि हम कोई गेम खेल रहे हैं, लाइक मारियो गेम खेल रहे हैं, मारियो में हम क्या करते हैं, फॉरवर्ड वाला बटन यूज करते हैं आगे की तरफ मूव करने के लिए, बैकवर्ड वाला पीछे जाने के लिए मूव करते हैं। जब हम फॉरवर्ड वाला बटन प्रेस करते हैं तो बटन प्रेस करने से क्या स्क्रीन के ऊपर वो बटन का कोई इनपुट नजर आता है कि हमने कौन सा बटन प्रेस किया? नहीं दिखाई देता। हम जैसे फॉरवर्ड का बटन प्रेस करते हैं, जो स्क्रीन के अंदर जो भी मारियो होता है वो आगे की तरफ मूव करने लग जाते हैं। मतलब मैंने जो इनपुट दिया वो स्क्रीन पे दिखाई नहीं देगा, लेकिन उससे रिलेटेड जो भी वर्क होना होगा वो होना स्टार्ट हो जाएगा। तो वहां पर भी एक तरीके का गेट सी एच फंक्शन ही काम में कर रहा है, ऐसा मान सकते हैं। लास्ट हम बात करते हैं गेट C H E. C H और सी एच ई में ई फॉर इको याद रख सकते हो आप। ई का मतलब क्या होता है, इको। पीएचपी लैंग्वेज में इको का काम क्या होता है, डिस्प्ले करना। यहाँ पर भी एंटर की प्रेस नहीं करनी है, जैसे यूजर कुछ भी इनपुट देगा बिना एंटर की के प्रेस किए वो इनपुट को लेगा और हमारे इस वेरिएबल एक्स में स्टोर करवा देगा। एक तो ये बात को ध्यान रखेंगे। और जो भी कैरेक्टर यूजर डालेगा वो कैरेक्टर स्क्रीन के ऊपर दिखाई देंगे। It display the character on the screen. Get C H के अंदर कैरेक्टर स्क्रीन पे दिखाई नहीं दे रहे थे, यहाँ पर कैरेक्टर दिखाई देंगे। अब मैं इन चारों को वन बाय वन करके आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो मैं सबसे पहले टर्बो सी ऑन कर लेता हूँ। टर्बो सी हमारा ऑन हो चुका है। मैंने पहले से सारे प्रोग्राम लिख के रखे हैं ताकि हमारा टाइम बच जाए। हम सबसे पहले फर्स्ट प्रोग्राम को रन करते हैं। हमने सबसे पहले कौन सा पढ़ा था, गेट केयर पढ़ा था। तो मैं गेट केयर का प्रोग्राम आपको रन करके दिखाता हूँ। पहले प्रोग्राम पढ़ते हैं कि लिखा क्या हुआ है इसके अंदर। देखिए, hash include S T D I O dot H conio dot H, ये लगा दिया हमने। एक वेरिएबल ले लिया हमने कैर एक्स, कैर टाइप का कैरेक्टर टाइप का ले लिया। और यहाँ पर हमने क्या किया, यूजर को एक मैसेज दिया एंटर स्ट्रिंग। उससे पहले मैंने जो ये स्लैश एन स्लैश टी लिखा हुआ है, ये जस्ट इस पर्पज के लिए लिखा हुआ है ताकि आपको जो स्क्रीन के ऊपर जो डेटा है वो थोड़ा सेंट्रलाइज्ड होकर दिखे, वरना स्क्रीन में थोड़ा ऊपर की तरफ दिखाई देगा। ये जस्ट फॉर्मेटिंग के लिए लिखा हुआ है, आप इसे इग्नोर कर सकते हो, स्लैश एन को भी और स्लैश टी को भी। तो एंटर स्ट्रिंग लिखा, जैसे यूजर कोई भी डाटा को एंटर करेगा, मैंने क्या बताया था कैट गेट केयर के लिए, यूजर जितना भी डाटा चाहेगा वो एंटर कर सकता है, जब तक एंटर की प्रेस नहीं करेगा तब तक वो इनपुट नहीं लेगा। मैं आपको सबसे पहले इसको कंपाइल करके दिखा देता हूँ। कंपाइल किया, कोई भी एरर नहीं आ रही है, और वो डाटा किसमें चला जाएगा, एक्स में चला जाएगा। देन उसके बाद में हम उस एक्स की वैल्यू को क्या कर देंगे, स्क्रीन पे प्रिंट करवा देंगे। तो रन करके दिखा देता हूँ।
सबसे पहले इसने क्या बोला, एंटर स्ट्रिंग। अब देखिए जब तक मैं एंटर की नहीं दबाऊंगा तब तक मैं कुछ मर्जी लिखता रहूं, ये लेता रहेगा। लेकिन जैसे ही अब मैं अपने कीबोर्ड से एंटर की प्रेस करूंगा, सिर्फ पी वैल्यू, जो ये हमारे पास में पी नजर आ रहा है, ये पी वैल्यू ही हमारे एज ए इनपुट जाएगी और स्क्रीन पे सिर्फ पी प्रिंट हो जाएगा। देखिए पी प्रिंट हो चुका है। अब देखो पी तो प्रिंट हो गया, लेकिन अभी तक मेरी स्क्रीन वापिस है वो बैक तो नहीं गई। जो मेरी ओरिजिनल स्क्रीन थी जहां पर मैंने पूरा पूरा प्रोग्राम लिखा हुआ था, वहां पर मुझे जाना होगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक बार कुछ की और दबानी पड़ेगी। कोई भी की मैं एक बार और दबा देता हूं, कुछ भी दबा देता हूं, जरूरी नहीं है कि एंटर ही दबाना, कुछ भी दबा दूं। दबाते ही मैं कहां पहुंच गया, इस वापिस से ब्लू वाली स्क्रीन पे पहुंच गया। क्यों पहुंचा? नीचे की तरफ जो गेट सी एच लिखा हुआ है, गेट सी एच क्या करता है, मैंने अभी आपको थ्योरी में बताया था, गेट सी एच यूजर से इनपुट लेने का काम करते हैं। तो इस गेट सी एच ने भी मुझसे क्या डिमांड की, इनपुट की डिमांड की। जब मेरा स्क्रीन के ऊपर पी प्रिंट हो गया था, उसके बाद भी यह क्या कर दिया, मैंने गेट सी एच लगाया। किस लिए लगाया था, ताकि मैं स्क्रीन को होल्ड करके रखूं। तो गेट सी एच का यहाँ पर या सी, सी के सभी प्रोग्रामों में क्या काम होता है, स्क्रीन को होल्ड करके रखना, ताकि जो भी आपको आउटपुट मिला है ना, उस आउटपुट को जब तक आपका मन करे तब तक उसको देख सको। और जब आपने उसको देख लिया अच्छे से, उसके बाद आप कोई भी कीबोर्ड से की प्रेस करोगे, वापस से आप इस ब्लू स्क्रीन के ऊपर आ जाते हो। तो गेट सी एच का काम क्या है, आपकी जो आउटपुट स्क्रीन है उसे रोक के रखने के लिए गेट सी एच का यूज कर रहे हैं। और जैसे आप कोई इनपुट दोगे वो गेट सी एच को मिलेगा। अब जो भी आपने इनपुट दिया होगा वो मुझे चाहिए तो है नहीं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इक्वल्स टू लगा के उसको स्टोर ही नहीं करवाया। इसलिए हम इसको गेट सी एच को लास्ट में ऐसे बस स्क्रीन को होल्ड करने के लिए लगा के रख लेते हैं। सेकंड प्रोग्राम आपको मैं चला के दिखाता हूँ। गेट कैर के बाद में मैंने गेट सी आपको पढ़ाया था, तो गेट सी को चला के देख लेते हैं अपने। गेट सी के अंदर भी मैंने क्या कहा था कि ये भी यूजर से इनपुट लेगा, एंटर की प्रेस होने के बाद ही लेगा। इसमें आप कीबोर्ड से भी इनपुट ले सकते हो और किसी फाइल से भी ले सकते हो। तो मैं आपको दोनों ही दिखाने वाला हूं। अगर आपको कीबोर्ड से इनपुट लेना है तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे, एस टी डी इन लिखोगे। और वो ही क्या होगा, जब तक आप लिखते जाओगे तब तक तो ठीक है, जैसे एंटर की प्रेस करोगे फर्स्ट कैरेक्टर को एक्स में डाल देगा और एक्स की वैल्यू को स्क्रीन पे प्रिंट कर देगा। कंपाइल कर लेते हैं सबसे पहले, कोई एरर नहीं है। रन कर लेते हैं इस प्रोग्राम को। आपसे वही देखिए Pywix Classes मैंने पूरा लिखा, सबसे पहले लिख दिया। जैसे एंटर प्रेस करूंगा जो पी कैरेक्टर होगा वो क्या ले लेगा, उस एक्स वेरिएबल में लेकर स्क्रीन पे डिस्प्ले करवा देगा। देखिए पी डिस्प्ले हो गया। वापिस से स्क्रीन होल्ड क्यों हुई पड़ी है, क्योंकि मैंने नीचे गेट सी एच लगाया हुआ है, वो स्क्रीन को रोका हुआ है, मतलब वो मुझसे इनपुट मांग रहे हैं। अब मैं अपने कीबोर्ड से कोई भी बटन प्रेस कर देता हूं तो मुझे वापस से ब्लू स्क्रीन पे ले जाएगा। देखिए मैं ब्लू स्क्रीन पे वापस से आ गया। तो ये गेट सी का हमारा प्रोग्राम हो गया। अब गेट सी का ही यूज करते हुए अगर आप कहते हो कि भाई मुझे तो फाइल से इनपुट लेना है, तो फाइल से इनपुट कैसे लेंगे? ये देखिए ये थोड़ा सा प्रोग्राम लेंथी है, इसको थोड़ा सा समझना भी पड़ेगा हमें। क्या लिखा हुआ है, आपने फाइल हैंडलिंग पढ़ी होगी c language के अंदर। सबसे पहले हमने एक फाइल है pywix.txt नाम से, ये मैंने ऑलरेडी एक फाइल बना के सेव करके रखी हुई है। ये फाइल आपको वहीं सेव करनी है जहां पर कि आपने ये प्रोग्राम बनाया है। मैंने ये जो प्रोग्राम है अपने टर्बो सी फोल्डर के बिन फोल्डर के अंदर बनाया हुआ है और pywix.txt नाम की एक फाइल भी उसी फोल्डर के अंदर ऑलरेडी सेव कर दी है। और इस फाइल को मैंने रीड मोड पे ओपन कर लिया, आर का मतलब रीड मोड पे ओपन कर लिया, और इस फाइल का जो भी पॉइंटर होगा वो हमने फाइल पॉइंटर के अंदर सेव कर लिया। अब होगा क्या, सबसे पहले एफपी का यूज करते हुए, इस फाइल पॉइंटर का यूज करते हुए हमने फर्स्ट कैरेक्टर को निकाला और किस में डलवा लिया, सी एच में डलवा दिया। सी एच में डलवाने के बाद में हमने ये तो फॉर्मेटिंग के लिए जस्ट ऐसे ही लगाया हुआ है प्रिंटफ, इसको तो इग्नोर कर सकते हो आप। यहाँ पर देखिए वाइल लूप लगाया कि जब तक कि सी एच की वैल्यू ई ओ एफ, ई ओ एफ का मतलब एंड ऑफ फाइल के इक्वल नहीं हो जाता तब तक वाइल लूप चलता रहे। मतलब मेरे उस फाइल के अंदर जो भी डाटा लिखा हुआ है एक एक करेक्टर निकलेगा, एक एक करेक्टर निकलने के बाद मैंने उसको स्क्रीन पे प्रिंट करवाऊंगा और उसके बाद में वा-, वापस से गेट सी का यूज करते हुए, गेट सी का काम वही डाटा को लेना, एफ पी के थ्रू लेगा, फाइल पॉइंटर के थ्रू लेगा और सी एच में डलवाऊंगा और बार बार वो प्रिंट करता जाएगा। तो फाइल के अंदर जितना भी मेरे कैरेक्टर्स होंगे एक एक कैरेक्टर स्क्रीन पे डिस्प्ले होते चले जाएंगे और जैसे ही मेरा सी एच ई ओ एफ के इक्वल मतलब एंड ऑफ फाइल के इक्वल हो जाएगा उसी टाइम हम क्या कर देंगे, इस फाइल को क्लोज कर देंगे, वाइल लूप से बाहर आ जाएंगे। और गेट सी एच किस लिए लगा के रखा हुआ है, again get C H file मतलब आउटपुट स्क्रीन को होल्ड करने के लिए लगाया हुआ है। कंपाइल करके देख लेते हैं, कंपाइल हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। रन करके देख लेते हैं इस प्रोग्राम को, रन किया और ये देखिए मेरे इस फाइल के अंदर मैंने लिखा हुआ था hello welcome to Pywix classes, तो मैंने वहां पर ये लाइन ही स्टोर करवाई हुई थी उस फाइल के अंदर, तो एक एक करेक्टर उसको उसने लिया और मेरे स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करवा दिया। अगेन मैं कोई भी की प्रेस करता हूँ वापस से उस ब्लू स्क्रीन पर आ जाऊंगा। तो ये हो गया मेरा गेट सी का प्रोग्राम। गेट सी के बाद में हम नेक्स्ट पढ़ते हैं गेट सी एच का प्रोग्राम। गेट सी एच के प्रोग्राम, वैसे तो हमने हर प्रोग्राम के अंदर गेट सी एच लगाया, लेकिन एक गेट सी एच का हम इनपुट वैल्यू के लिए भी देख लेते हैं। मैंने मैसेज दिया एंटर स्ट्रिंग, देन वो जो भी यूजर है डाटा एंटर करेगा वो गेट सी एच के थ्रू हमारे किस में आ जाएगा, एक्स में आ जाएगा। अब की बार नोटिस करने वाली बात होगी, जब मैं कुछ भी user input दे रहा हूँ तब आपको दिखाई नहीं देगा कि मैं क्या इनपुट दे रहा हूँ, लेकिन लास्ट में क्या होगा, यो एंटर्ड, यो एंटर्ड के आगे वो वाली करेक्टर नजर आएगा जो कि मैंने एंटर किया होगा। करके दिखाता हूँ, ज्यादा पता लगेगा आपको। कंपाइल किया, नो एरर, रन करते हैं। अब देखिए एंटर्ड स्ट्रिंग, अब मैं अपने कीबोर्ड से कोई एक की प्रेस करता हूं, आपको की दिखाई नहीं देगी और प्लस मैं कोई एंटर की की प्रेस नहीं करूंगा। बिना एंटर की के प्रेस किए क्या करेगा, जो भी मैंने की प्रेस की होगी वो आपको दिखाई दे जाएगी। देखिए मैंने टी प्रेस किया था, एंटर प्रेस नहीं किया। बिना एंटर प्रेस किए भी हमारा डाटा को ये एज ए इनपुट ले लेता है। यही गेट सी एच और सी एच ई में है। पहले दो जो थे गेट कैर वाला और गेट सी वाला, उसमें एंटर की प्रेस करना कंपलसरी था, लेकिन गेट सी एच और गेट सी एच ई में एंटर की प्रेस करना कंपलसरी नहीं है। मतलब आपने कोई भी इनपुट दिया, इनपुट देते ही डायरेक्ट वो इनपुट को एक्वायर कर लेते हैं। तो ये तो हो गया हमारा कौन सा गेट सी एच। लास्ट हमारे पास में जो रह गया वो है हमारा गेट सी एच ई। उसके बाद में हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। सी एच ई के अंदर भी सी एच ई क्या करेगा, जो भी मैं इनपुट दूंगा बिल्कुल डिटो प्रोग्राम है, बट गेट सी एच की जगह पे सी एच ई लिख दिया, बाकी सब सेम है। कंपाइल करके दिखा देता हूं मैं आपको, कोई एरर नहीं है। रन कर लेते हैं। अब की बार मैं जो इनपुट दूंगा पहले वो इनपुट भी दिखाई देगा ऊपर एंटर स्ट्रिंग में। देखो यहाँ पर, तो देखो ऊपर की तरफ भी टी लिखा हुआ नजर आ रहा है एंटर स्ट्रिंग में, और नीचे जो मैंने वो डिस्प्ले करवाया वहां पर भी नजर आ रहा है। तो ये फर्क हो गया गेट सी एच में और गेट सी एच ई के अंदर। तो ये था आपका टॉपिक जिसके अंदर मैंने इन चारों functions को डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया। फिर भी अगर कोई चीज मुझसे मिस हो गई है या कुछ रह गया हो या आपको डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। आज की क्लास के लिए इतना ही रखेंगे। Thank you.